Hello welcome friends, मेरा नाम इरफान और आपका दिल से बहुत बहुत स्वागत है आपके ही चैनल Sehat Rahat में। फ्रेंड्स, अगर आपके Pregnancy का सातवां महीना, आठवां महीना या नौवां महीना चल रहा है, यानी कि तीसरा तिमाही चल रहा है, तो दोस्तों ये वीडियो आपको पूरा ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि तीसरी तिमाही यानी कि third trimester में आपको क्या करना चाहिए और क्या करने से बचना चाहिए। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको बताए थे कि Pregnancy के तीसरे तिमाही में क्या करनी चाहिए, आप ये वीडियो देख सकते हैं। और Pregnancy के दूसरी तिमाही यानी कि चौथे महीने से छठे महीने तक आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा third trimester यानी कि सातवें महीने, आठवें महीने या नौवें महीने में आपको क्या करना चाहिए और क्या करने से बचना चाहिए। दोस्तों अगर आप मेरी ये वीडियो नहीं देखे हैं तो आप ये वीडियो भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकती हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर, लाल कलर का बटन नज़र आ रहा होगा, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के जस्ट बाद आपको एक बेल आइकॉन यानी कि घंटी का बटन नज़र आ रहा होगा, उसे भी क्लिक कर लें। और दोस्तों इससे आपको ये फ़ायदा होने वाला है, ये बेनिफिट होगा, अगर मैं कोई वीडियो डालूंगा यूट्यूब पे तो आपको बस मैसेज और नोटिफिकेशन के ज़रिए मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पता चल जाएगी और मेरी हर एक वीडियो को आप फ्री में देख सकेंगे। दोस्तों मेरे चैनल पे आपको Pregnancy और पीरियड से रिलेटेड सारे क्वेश्चन के, सारे सवाल के, सारे प्रॉब्लम के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। आप ये वीडियो भी जाकर देख सकती हैं मेरे चैनल पे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है third trimester में। फ्रेंड्स सबसे पहले हम जानते हैं कि आपको क्या करना चाहिए third trimester में। सबसे पहले आपको समय समय से जांच यानी टेस्ट करवाते रहना चाहिए। दोस्तों अगर आप जांच नहीं करवाते हैं तो हो सकता है कि आपको आ, समय से पहले प्रसव यानी डिलीवरी होने वाला हो और आपको ख़बर भी ना हो, तो इसलिए आपको समय समय पर जांच करवाते रहनी चाहिए। दोस्तों तीसरी तिमाही में आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम करनी चाहिए, क्योंकि तीसरी तिमाही यानी कि छठ सातवां, आठवां और नौवां महीना में आप आपका बच्चे का विकास लगभग पूरा हो चुका होता है और इसमें आपकी वज़न बढ़ जाती है। तो दोस्तों इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम करना चाहिए ताकि आपके बच्चे को किसी भी तरह का नुकसान ना हो। दोस्तों आपको तीसरी तिमाही में कुछ खास चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिसमें जिसमें विटामिन्स, प्रोटीन, ओमेगा थ्री और भी बहुत सारे पोषक तत्व मौजूद हो, जैसे कि अंडा, सेब, मछली, चिकन, पालक, नट्स, फल, सब्जियां, साबुत साबुत अनाज, डेयरी उत्पाद, ये सारी चीज़ें आप खा सकती हैं। इसमें आपको सारे पोषक तत्व मिल जाएंगे। दोस्तों अगली बात का आपको ख्याल रखना है कि बेबी के मूवमेंट को आपको नोटिस करते रहना है। दोस्तों बेबी का मूवमेंट अगर आपको किसी भी तरह का अलग नज़र आए या कम नज़र आए तो दोस्तों आपको बिना देर किए अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलनी चाहिए। ये किसी भी प्रॉब्लम का संकेत यानी इंडिकेशन हो सकता है।
तो और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको third trimester में यानी कि तीसरी तिमाही में अगर आपके योनि से किसी भी तरह का रक्तस्राव हो रहा है या गंध के साथ रक्तस्राव हो रहा है या बुखार या बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है या पेशाब करते समय आपको दर्द हो रही है, सिर दर्द, दृष्टि में यानी धुंधलापन नज़र आ रहा है, पेट में दर्द हो रही है, जैसी समस्या आपको नज़र आती है तो आपको बिना देर किए अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलनी चाहिए, क्योंकि ये सारे लक्षण समय से पहले प्रसव यानी समय से पहले डिलीवरी की हो सकती है और भी कोई दूसरी प्रॉब्लम का भी हो सकता है। तो आपको जैसी इस तरह की प्रॉब्लम नज़र आती है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर और बिना देर किए संपर्क करें ताकि आप किसी भी बड़ी दुर्घटना होने से बचा सकें। दोस्तों, तीसरी तिमाही में आपको छोटा छोटा एक्सरसाइज और मॉर्निंग वॉक और जो हल्के फुल्के योगा हैं वो भी करनी चाहिए और आप एरोबिक्स भी कर सकती हैं, ठीक है। तो आप हल्के फुल्के मॉर्निंग वॉक ज़रूर करें, इससे आपको डिलीवरी के समय बहुत ही आराम महसूस होगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्या आपको नहीं करनी चाहिए। तीसरी तिमाही में आपको पीठ के बल बिल्कुल भी नहीं सोनी चाहिए। इससे क्या होगा, अगर आप पीठ के बल सोती हैं तीसरी तिमाही में आप आपके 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 बच्चे का विकास लगभग हो चुका होता है और पेट भी बड़ा हो जा हो हो जाता है। तो अगर आप पीठ के बल सोती हैं तो आपके पीठ पर पूरा जोर पड़ता है और पीठ में बहुत ही तेज़ का दर्द भी हो सकता है। और आपको ज़्यादा देर तक किसी भी जगह पर खड़ा नहीं रहना है। अगर आप ज़्यादा देर तक खड़ा रहती हैं तो आपके पैरों में दर्द और सूजन भी हो सकता है। दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ज़रूर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलिए, ज़रूर शेयर करें। अगर आपके मन में किसी किसी भी तरह का सवाल हो तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही ले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and good bye.